हेलो बच्चों, हिंदी लर्निंग चैनल में आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन आपकी अध्यापिका एक नई किरण, नई आशा, नई उम्मीद और नए रास्ते पर चल पड़ी है आप सबके लिए SANSKRIT NIKITA भाग तीन यानी कि class eight Sanskrit chapter one Vandana लेकर आपके सामने आपकी अध्यापिका प्रस्तुत हुई है। बच्चों, किसी भी काम को हम जब शुरू करते हैं तो उससे पहले ईश स्तुति की जाती है ताकि हमारे कार्य के बीच में कोई व्यवधान ना आए, तो ईश्वर हमारे उस कार्य को भली भांति संपन्न भी करते हैं। वंदना में हम अपने मन की भावनाओं को शुद्ध कर लेते हैं। वंदना करके सुबह सुबह हम भगवान की, ईश की वंदना करते हैं, जिससे ईश्वर हमें अपने कार्य को पूर्ण करने के लिए सद्बुद्धि प्रदान करते हैं और हमारे कार्य के मध्य किसी भी प्रकार का व्यवधान नहीं आने देते। तो आज SANSKRIT NIKITA पाठ चैप्टर वन वंदना लेकर मैं प्रस्तुत हुई हूँ easy explanation with solve book exercise के साथ। आइए आगे बढ़ती हूँ। परमेशः पिता अस्माकं जननी तु वसुंधरा वयम सर्वे त्यो पुत्रा नमांस्तो नता सदा। तो पहले मैं इसी पैराग्राफ की व्याख्या कर लूं आपके सामने। परमेशः का मतलब होता है सबसे बड़ा स्वामी, पिता मतलब आप जानते ही हैं फादर, अस्माकं मतलब हमारा, जननी मतलब माता, तू मतलब तो, वसुंधरा मतलब धरती। तो परमेशः पिता, परमेश्वर हमारे, परमेशः पिता अस्माकम, अस्माकम से शुरुआत करिए, हमारे पिता परमेश्वर हैं, यानी कि परमेश्वर हमारे पिता हैं। जननी तू वसुंधरा, धरती हमारी माता है। वयम, वयम का मतलब हम सब, सर्वे मतलब सभी, तेओ मतलब हम सभी उन दोनों के पुत्रा मतलब पुत्र हैं, नमामस्तो नता सदा, तो हम उन्हें क्या करते हैं, झुककर प्रणाम करते हैं। सदा मतलब हमेशा, अर्थात ईश्वर पिता और पृथ्वी माता होने के कारण धरती के सारे लोग हमारे भाई बंधु हैं। विश्व के नागरिक के रूप में हम अपने इन माता पिता के चरणों में अपना शीश झुकाते हैं। ये है हमारे फर्स्ट पैराग्राफ में कि परमेश्वर अस्माकम पिता, परमेश्वर हमारे पिता हैं, धरती हमारी माता है और हम सब उन दोनों के पुत्र हैं। याद रखिएगा आपके पिता कौन है, परमेश्वर। ये बार बार क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे। और हमारी माता कौन है, धरती। तो हम लोग हमेशा उनको झुककर प्रणाम करते हैं। सेकंड स्टैंजा क्या कहता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टैंजा है ये। अस्तो मा सद्गमे तमसो मा ज्योति गमे मृत्यो मा अमृतम गमे। ये जो प्लुत स्वर वाला एस बना हुआ है इसे अ करके प्रोनाउंस करते हैं हम, ऐसे बोलते हैं हम, ठीक है बच्चों। अस्तो मा सदगमे, अब सद, अस्तो मा का मतलब मुझे बुराई से, सदगमे मतलब अच्छाई की ओर प्रेरित करो, ठीक है।
तमसो मा ज्योति गम्य, तमसो का मतलब क्या होता है? तमसो मतलब अंधकार से, माँ मतलब मुझे, ज्योति मतलब प्रकाश, ज्योति गम्य मतलब प्रकाश की ओर प्रेरित करो, ठीक है। आगे है मृत्यु माँ अमृतमय, यानी कि मुझे मृत्यु से अमरता की ओर ले चलो। चलिए इसका मतलब समझते हैं। अस्तो माँ सदगमे, हे परमेश्वर आप मुझे असत्य से यानी कि बुराई से सत्य की ओर ले चलो, यानी कि अच्छाई की ओर प्रेरित करें, ठीक है। तमसो मा ज्योति गम्य, आप मुझे अज्ञान के अंधकार से ज्ञान के प्रकाश की ओर प्रेरित करें। मृत्यो मा अमृतम गमे, यानी कि आप मुझे मृत्यु से अमरता, अमरता होती है कि हम मरे ना, मोक्ष की ओर प्रेरित करें। ये हमारे दो स्टैंजास थे, उम्मीद करती हूं आपको ये समझ में आ गए होंगे। ये आपकी बुक एक्सरसाइज का फ्रंट पेज है बच्चों। अस्तो कै सदगमे, अब आपको मैंने पहले समझा दिया अस्तो कै सदगमे फर्स्ट एक्सरसाइज का पेज है, ये आपका अनुवाद है आपके सामने, बहुत ही शॉर्ट वर्ड्स में आपको लिखकर दे दिया है मैंने। आगे है अस्तो कै सदगमे, यानी कि हमें आगे अस्तो कै सदगमे, ये आपकी बुक एक्सरसाइज का पेज है बच्चों। इसके आंसर्स की ओर मैं आपको ले चलती हूं। अस्तो कै सदगमे, हमारे अब सदगमे का मतलब अभी आपको मैंने समझाया क्या होता है, अच्छाई की ओर प्रेरित प्रेरित करना है ना। तो हमें अच्छाई की ओर कौन प्रेरित करता है, अभी आपको बताया हमने परमेश्वर। तो आप कह की जगह क्या लिख देंगे, परमेश्वर, ठीक है। श के बाद जो विसर्ग की मात्रा लगती है वो ह की आवाज होती है, ठीक है। अस्तो परमेश्वर सदगमे, उसके बाद है परमेश्वर अस्माकम क्या, परमेश्वर हमारे कौन है, अभी आपको बताया मैंने लेसन में, परमेश्वर अस्माकम पिता अस्ति, ओके। अस्ति का मतलब है होता है। वसुंधरा का, यानी कि वसुंधरा कौन है, तो वसुंधरा माता अस्ति। इस चैप्टर में आपको पता है वसुंधरा माता है, ठीक है, धरती हमारी माता है। वयम सर्वे क्यों पुत्रा, कहता कि हम दोनों, वयम का मतलब हम सब, कि हम सब किसके पुत्र हैं, किनके पुत्र हैं हम सब। अभी आपको बताया वयम सर्वे, एक तो परमेश्वर यानी कि पिता और दूसरा माता यानी कि वसुंधरे हो। क्वेश्चन यो पे खत्म हुआ है तो आंसर भी यो पे ही खत्म होना चाहिए आपका, ये ध्यान रखते हैं पीछे। तो वयम सर्वे परमेश्वर सुंदरयो पुत्रा स्त, यानी कि पास्ट टेंस में चला गया आपका आंसर, स्त लगा हुआ पीछे, ठीक है। आप करते हो ना आ, क्या कहते हैं, अस्ति स्त संति, प्रेजेंट टेंस में आपने धातु करी होगी ना, तो उस धातु का प्रथम पुरुष का द्वितीय वचन है ये स्त, ठीक है। वयम को सदा नमामा, हम दो, हम सब हमेशा किन दो को नमस्कार करते हैं बच्चों, एक तो परमेश्वर को और एक धरती को, यानी कि वयम परमेशम वसुंधराम च सदा नमामि, च का मतलब होता है और, तो हम सब परमेश्वर और वसुंधरा को हमेशा नमस्कार करते हैं। चलिए आगे बढ़ती हूं।
नेक्स्ट, निम्नलिखित शब्दों को संस्कृत वाक्यों में प्रयोग करना है। तो आप संस्कृत वाक्यों में प्रयोग कर सकते हैं, आप अपनी इच्छा से अपना वाक्य भी बना सकते हैं। इजी वे में है परमेशः, तो संस्कृत में वाक्य बनाया परमेशः अस्माकम पिता अस्ति, आपकी बुक में से ही ले लिया गया है, ठीक है, ताकि आपको इजी रहे। परमेश्वर हमारे पिता हैं। अस्तः अस्तो सत्यम प्रति चलतु, अस्तो का मतलब अभी आपको बता दिया गया था, तो इसलिए इसका मतलब हो गया कि हमें सत्य के प्रति प्रेरित करो, ठीक है। अस्तो का मतलब पता चल गया आपको, बुराई से मुझे, है ना, तो यहां पर अस्तो सत्यम प्रति चलतु, यानी कि हमें बुराई से कहां ले चलो आप, सत्य के ओर ले चलो। माँ असत्य मावत, कभी झूठ मत बोलो, ठीक है। जननी वसुंधरा अस्माकम जननी अस्ति। सदा सदा सत्यम वदेत, हमेशा सच बोलो। तमस तमसो प्रकाशम प्रति चलतो, यानी कि हमेशा अंधकार से प्रकाश की ओर चलो। चलिए आगे बढ़ती हूँ। संधि विच्छेद है बच्चों, परमेश्वर आपको हिंदी में भी पढ़ाया गया है संधि विच्छेद, वही संधि विच्छेद यहां पर आ गया है। परम धन ईश, परमेश, यानी कि परमेश, परम धन ईश। पिता अस्माकम, ये प्लुत स्वर लगा हुआ है, इसका मतलब अ होता है, तो पिता धन अस्माकम। नमामस्तो, यानी कि विसर्ग संधि आ गई यहां पर, तो आपको आधे स को हटाकर बताया गया है कि क्या लगा लेते हैं, विसर्ग लगा लेते हैं, इसलिए नमामह प्लस तो, प्लस के निशान को धन भी कहते हैं, ठीक है। नरेंद्र यानी कि नर धन इंद्र, महात्मा महाधन आत्मा, यानी कि दीर्घ संधि हो गई ना, बड़ा और बड़ा मिल गए आपस में, आ प्लस आ बड़ा आ, महात्मा। चलिए आगे शब्दों के अर्थ जान लेते हैं। परमेशः, परमेश्वर का अर्थ होता है परमेश्वर, अस्ता का मतलब बुराई, तमसा का अंधकार, ज्योति का प्रकाश, गम्य का मतलब ले चलो और मां का मतलब मुझे। दिए गए रिक्त स्थानों को तो आप फिल कर ही लेते हैं बुक को देख के, फिर भी मैंने आपको आंसर्स प्रोवाइड कर दिए हैं, देख लीजिएगा प्लीज। आगे बढ़ती हूं। विलोम शब्द है बच्चों ये, स्तय का अस्त, ठीक है, तमसा का प्रकाश है, तमसा अंधकार होता है तो प्रकाशा हो गया उसका उल्टा, दिवसा का निशा हो गया, मृत्यु का जीवनम हो गया, विषम का अमृतम। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका, वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद करना है। अब आप बताइए, सबसे पहले क्या आप सबको इतना पता है कि हम सबको क्या कहते हैं, मुझे को क्या कहते हैं? आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता दीजिएगा, ताकि मैं आपको हर एक टेंस के बारे में बता दूं और आपको ही she it को संस्कृत में क्या कहते हैं और किस तरह चलते हैं वो भी मैं बता दूंगी। कमेंट बॉक्स में बताइएगा फर्स्ट चैप्टर आपको कैसा लगा, तभी मैं आगे बढ़ूंगी सेकंड चैप्टर की तरफ, ठीक है बच्चों।
सब्सक्राइब जरूर कर दिया कीजिए चैनल को। 89% बच्चे ऐसे हैं जो विदाउट सब्सक्राइब किए हुए वीडियोस देखते हैं। तो बच्चों आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आपका टीचर आपके लिए इतनी मेहनत करता है तो वो मेहनत तभी सफल होगी जब आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, और सब्सक्राइब करोगे तो आपको हर नोटिफिकेशन मिलेगा, और जब नोटिफिकेशन मिलेगा तो हर एक चीज से परिचित हो जाएंगे आप कि आपको कौन-कौन सा मैटर मिला है। चलिए वाक्य प्रयोग करती हूं। हम सबके स्वामी प्रसन्न हो। अब हम सब का मतलब होता है अस्माकम, क्योंकि ये प्लूरल के लिए आ गया। अस्माकम स्वामी प्रसन्न हो का मतलब भव। ओके, मुझे अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलो। मुझे का मतलब होता है मां, अंधकार से तमसात। अभी आप तमसा तमसा पढ़ रहे थे अंधकार को, है ना, से लग गया इसलिए पीछे हमने त लगा लिया है। प्रकाश की ओर यानी कि प्रकाशम प्रति ले चलो का मतलब नय। मुझे असत्य से सत्य की ओर ले चलो। अब मुझे का मां हो गया, असत्य से असत्यात, मैंने आपको अभी बताया से का त बन जाता है, सत्य की ओर सत्यम प्रति, और ले चलो नय। ओके, मृत्यु से अमरता की ओर ले चलो। अब मृत्यु से मृत्यो, अमरता की ओर मोक्षम प्रति ले चलो का नय। ईश्वर हम सबकी रक्षा करें, परमेश्वर अस्माकम रक्षेत। हम सबकी का मतलब अस्माकम, रक्षा करें रक्षेत, विधिलिंग आ गया यहां पर बच्चों। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ती हूं। बहुविकल्पीय प्रश्न आपकी बुक में दिए हैं। अस्माकम पिता का बता दिया गया आपको बार बार, अस्माकम माता का अब कोई भी आपसे पूछे तो आपको आंसर फटाफट से पता होना चाहिए। जल्दी मिलती हूं आपको एक नई वीडियो के साथ। Till then good bye students.